अब इस क्लिप को देखिए जिसमें दुले राजा की बीवी शरम के मारे इन्हें आदा लड़ू तोड़कर खिलाने की बजाए पूरा खिला देती है और कड़ी मशक्कत के बाद ये लड़ू चबाने में काम्याब भी हो जाते हैं लेकिन भाई साब का बच्पना शायद गया नहीं इसलिए जनाब बीवी के ना करने पर भी उसके बालोस के पकड़ कर उसे जबरन लड़ू खिलाते हैं अब यो बावडी बूच इस स्वैक के चकर में अगर दुलहन शादी के मंडप में ही छोड़ कर चली गई ना तो शादी के दिने डिवूस्ट हो जाएगा शादीयों में कुछ ऐसे लोग ऐसी मज़दार डास करते हैं कि उन्हें देख हम सभी हसी से लोट पूढ़ हो जाते हैं अब इन्हें देख लीजी महाशे इस मौतरमा के घुटनों पर खड़े होकर नाच रहें इस एनोखे डास की शुरुआत तो अच्छी थी लेकिन फिर मौतरमा नास्ते वे ऐसा स्टंट कर देती है कि महाशे मूँ के बल जमीन से टकराते हैं और अपने जवाने की उम्र में ही अपने 32 को अलविदा कर देते हैं कौन है यह लोग कहां से आते हैं लोग खैर जहां से वी आएं हैं लेकिन ये बात तैह है कि ये धर्ती से तो नहीं है हम सभी के साथ लाइफ में कुछ अजीब वरीब घटनाएं होती रहती है लेकिन गुस्ता तो तब आता है जब इन घटनाओं की वज़े से भरी भीड के बीच हमारा पोपट हो जाए इस दुले राजा के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ जब उन्हें सोफे पर बैठने के लिए काफी इज़त के साथ लाया गया तब इनका भारी शरीर और हलका सोफा बीच में आ गया जिससे दुले राजा सोफे के नीचे अगिरे और इनकी इज़त का भजिया तल गया अब इस क्लिप को दिखे जिसमें शादी तो सुक्ष चैन से हो गई लेकिन जब भारतियों का दुला दुलन से मिलने का समय आया तब शायद दुले की गर्ल्फरेंड भी वहाँ पहुंची है और कैमरे में फोटो किचवाने के बहाने दुले के पास बैठ कर अचानक से उसे किस करने लगी पर बेचारे शादे में भायानक कांड हो गया अरे वहाँ अब इस दुले राजा के नकरे तो देखो बीवी मिठाई खिला रही है फिर भी उन्हें तो भाव खाने भाई भाव खाने से पहले दुलन के चैरे के उससे को तो एक बार देख लो चल छोड वैसे भी आज रात तेरे घर में बुकम पाने वाला है पिटेगा भाई तू बहुत पिटेगा तो फिर देर किस बात किये जल्दी से कीजिये लाइक और ऐसे मज़ेदार वीडियो दिखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बाल अकन जरूर प्रेस करदेना धन्यवाद